हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। बिना किसी देरी के फायर आफ्टर rebirth manga को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं, अगर आपने इसके पहले के पार्ट्स नहीं देखे हैं तो आप पहले वो देख लीजिएगा, इससे स्टोरी ज़्यादा समझ में आएगी। तो देखते हैं हम हमने देखा था कल जो यांजन है वो अपनी कंपनी में होता है, तभी वहाँ पर एक लड़का आता है जिसे अपना नाम बताता है लू यूकी। तभी वो उससे थोड़ी बहुत बात करता है। उसे देखते ही ना यांजन को याद आता है कि ये तो वही लड़का है, और फिर वो बताता है कि ट्रेनी था जो कि टुमारो स्टार में था और इसने भी अपना डेब्यू सॉरी डेब्यू किया था। और यहाँ पर ना हमें पता चलता है कि वो बहुत ही ज़्यादा टॉप प्लेयर होने वाला है आनंद के साथ साथ। और यहाँ पर वो और भी बताता है कि आनंद की तरह वो बिल्कुल भी नहीं था, वो कभी दिखावा नहीं करता था और इसकी इतनी भी हिम्मत थी कि वो कैमरे के फ्रंट में जो भी लोग बुरे थे मतलब उनका बुरापन सामने रखने की हिम्मत रखता था, मतलब वो बिल्कुल भी दिखावा नहीं करता। तो तो हमें ये भी पता चलता है ये अंदर उससे काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर हुआ था और उसे उसका साथ अच्छा लगता था। तभी वो उसके पास जाता है और स्माइल करके उसे हेलो बोलता है और उससे बोलता है मेरा नाम लिनियन है। तो यहाँ पर ना यूकी उसे बोलता है कि मैंने सुना है कि तुम्हें यहाँ पर गुफे खुद से लेकर आया है। और फिर वो आगे बोलता है कि हम, तभी वो बोलता है कि तुम ज़रूर से एक्सीलेंट हो गए तो मैं तुम्हें अच्छे से लेकर जाऊँगा, लेकिन अगर तुम्हें गुफे ने भी रिकमेंड किया है मतलब बॉस ने भी रिकमेंड किया है तब भी हम कॉम्पिटिटर्स हैं। जब हम सीन में जाएंगे तो मैं तुम्हारे लिए कोई भी ज़्यादा मतलब अच्छा काम नहीं करूँगा, मैं तुम्हें यहाँ पर जो रिकमेंडेशन नहीं दूंगा, ना ही तुम्हें जो मतलब अडेप्ट करूँगा। मतलब वो कहना चाहता था कि वो उसका साथ नहीं देगा अगर वो एक्सलेंट ना हुआ अपने काम में। तो यहाँ पर वो उससे बोलता है कि thank you, मैं अच्छा वर्क करूँगा। और फिर वो सोचता है कि वो सच में रियल है। अभी इसीलिए तो मुझे पता चल रहा है कि उसके टेम्पर के बावजूद भी उसका जो फैंस का ग्रुप था वो उसे हमेशा सपोर्ट करता था। और फिर वो सोचता है कि इस तरह के लोग उन लोगों से काफ़ी ज़्यादा बेहतर हैं जो कि स्माइल के पीछे अपना जो आ, अपना रियल फेस है वो छिपाते हैं। और वो उसे आनंद की याद आ जाती है और वो गुस्सा करता है। तभी हम देखते हैं यहाँ पर सीन कट होता है और यहाँ पर यंजन घर जाने लगता है और सोचता है कि मैं फेई ब्रदर को बाद में बताऊंगा कि मैंने बहुत ही अच्छा मेल फ्रेंड बनाया है। और फिर वो सोचता है कि वैसे तो वो थोड़ा सा फियर्स है लेकिन उसने मुझे बहुत ही हार्डली ट्रेन किया है। तभी हम देखते हैं वहाँ पर ना एक लड़का आता है और उसे बोलता है कि मैं गुफे का असिस्टेंट हूँ, मुझे तुम यंग बोल सकते हो, अभी मास्टर गु को कुछ करना है आज, तो इसलिए मैं तुम्हें पिकअप करूँगा। तो यंजन सैड हो जाता है और उससे बोलता है थैंक यू ब्रदर यंग। तो फिर हम देखते हैं वो दोनों कार में जा रहे होते हैं। तभी वो बोलता है कि ब्रदर यंग आज जो मिस्टर गु हैं वो क्या बिज़ी थे वर्क में। तो फिर वो बोल देता है कि एक्चुअली में आज गुफी के फादर का डेथ डे था और हमेशा ही वो इस साल के दिन वर्शिप करने के लिए जाता है। तो यंजन सोचता है कि क्या, और फिर वो सोचता है कि हाँ मैंने भी न्यूज़ पढ़ी थी जो ब्रदर फेई था उनके फादर का रोड एक्सीडेंट हुआ था सात साल पहले। और वो बोलता है कि जब उसका एक्सीडेंट हुआ था तब वो सिर्फ बीस साल का था। और हम देखते हैं यहाँ पर वो घर पहुँच जाता है और काफ़ी ज़्यादा रेन हो रही होती है। तभी गूफी घर आता है और वो काफ़ी ज़्यादा ड्रंक होता है। तभी जैसे ही वो वापस आता है तो बटलर उसे बोलता है कि मास्टर गु आप वापस आ गए। तो वो उससे बोलता है कि हाँ। तभी वो बोलता है कि मास्टर गु, और फिर हम देखते हैं वो बेहोश हो जाता है। तभी वो उसे बोलता है मतलब यांजन वहाँ पर आता है और उससे बोलता है कि अंकल शन ब्रदर फे को क्या हुआ है। तो वो उससे बोलता है कि मास्टर लिन अभी आप सो नहीं रहे हैं। तो वो यहाँ पर लिन यान उससे बोलता है कि मैं थोड़ा सो नहीं रहा था और जैसे ही मैंने आवाज़ सुनी मैं नीचे आ गया।
और उससे बोलता है कि मास्टर गु जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा ड्रंक लग रहे हैं, वो वैसे नॉर्मली ही ड्रिंक करते हैं, लेकिन आज कुछ स्पेशल डे था। यहाँ पर फिर लिनियन उसे बोलते हैं कि अंकल शन आप जाइए और हैंगओवर सूप बनाइए, मैं यहाँ पर उनकी हेल्प कर दूँगा रूम तक पहुँचाने के लिए। तो बटलर उसे थैंक यू बोलता है और चला जाता है। तभी जो यंजन है उसे उसके रूम तक लेकर जाता है और यहाँ पर ना सोचता है कि इसे बहुत ज़्यादा बुखार हो जाएगा क्योंकि कपड़े गीले हैं, तो मुझे पहले इसके क्लोथ्स उतारने होंगे। तभी वो उसके क्लोथ्स को उतारने लगता है। तभी वहाँ पर गोफी उसका हाथ पकड़ लेता है। तो यहाँ पर यांजन उसके पास जाता है और बोलता है कि ब्रदर फी, तभी वो ब्लश करने लग जाता है, उसे पता नहीं होता कि वो क्या कहे और फिर वो बोलता है कि मैंने तुम्हारे क्लोथ्स को वेट देखा तो इसलिए मैं चिंता कर रहा था कि तुम सिक हो जाओगे। तभी गोफी उसके चीक्स को हाथ से पकड़ लेता है और उससे बोलता है यांजन। यहाँ पर हमारा चैप्टर फिनिश हो जाता है। नेक्स्ट चैप्टर में हम देखते हैं यांजन बोलता है ब्रदर फे, और तभी हम देखते हैं ब्रदर फे उसे ऐसे टच करते हुए ही सो जाता है। तभी यहाँ पर ना यांजन सोचता है क्या हुआ, और फिर ना वो देखता है उसे और सोचता है कि वो सच में बहुत ज़्यादा ड्रंक है और तभी वो उसके चेहरे को टच करने लगता है और सोचता है अंकल शन। तभी वहाँ पर अंकल शन आ जाते हैं क्योंकि ना फिर वो थोड़ा नर्वस हो जाता है। तभी अंकल शन बोलते हैं कि मास्टर लिन अभी मास्टर गु कैसे हैं, तो वो बोलता है कि वो अभी ठीक है और वो सो रहा है। और फिर वो उसे बोलता है अंकल सन बहुत ही लेट हो रहा है तो अभी आप जाके रेस्ट कीजिए, मैं यहाँ पर हूँ। और फिर वो उसे थैंक यू कह के चला जाता है। और फिर वो सोचता है कि फॉर्चुनेटली अंकल शन ने मुझे नहीं देखा कि मैं ब्रदर फे के अभी अभी कपड़े उतार रहा था और उनसे बात कर रहा था, वरना सच में मुझे नहीं पता कि मैं क्या कहता। वैसे मेरे पास सच में आ, ऐसे वैसे थॉट्स नहीं थे ब्रदर फे को लेके, वह तो बस। और फिर वो थोड़ा सा आ, सोचने लगता है और एम्बेरस हो जाता है अपने ही थॉट्स पर। तभी हम देखते हैं वो फिर से उसके करीब जाता है और फिर वो सोचता है कि मैं सच में थोड़ा मेक श्योर होना चाहता हूँ कि प्रीवियस लाइफ में जो मेरे साथ था इंसान वो तुम ही था। और, और फिर वो सोचता है कि जब मेरे पास कुछ भी नहीं था तो तब तुम मेरे साथ थे, मैं सच में जाना चाहता हूँ। और वो उसके फेस को बार बार टच करता है, सोचता है कि जब मेरी डेथ हो रही थी उससे पहले मैंने बार बार उस इंसान के फेस को टच किया था, मैं रॉन्ग नहीं हो सकता, मुझे सच में फील हो रहा है वो सच में तुम ही थे ब्रदर फे। मतलब उसे यहाँ पर ना थोड़ा थोड़ा एहसास होने लगता है और उसके अपने जो थॉट्स होते हैं ना वो सोचता है कि नहीं वो ब्रदर फे ही था जो मेरे साथ था। तभी वो रो रहा होता है ना, तभी जो फेई है ना उसकी आँख खुल जाती है, उससे बोलता है कि तुम रो क्यों रहे हो, तो वो बोलता है कि कुछ नहीं, यहाँ पर ना बहुत ही ज़्यादा थंडर हो रहा है तो मुझे डर लग रहा है। तभी ना गुफी उसे हग करता है और उससे बोलता है तुम डरो मत, मैं यहाँ पर हूँ तुम्हारे साथ। और यहाँ पर ना वो और ज़्यादा रोने लगता है और सोचता है कि मुझे पता है तुम हमेशा से मेरे साथ थे, तुम दो लाइफ टाइम तक मुझसे साथ थे, मतलब मेरे पास थे जब मेरे पास कोई भी नहीं था। तभी ना हम देखते हैं वहाँ पर पौना घंटा बीत जाता है और यहाँ पर वो ऐसे ही एक दूसरे को हग किए होते हैं। यहाँ पर ना यांजन सोचता है कि अभी बहुत ही टाइम हो गया है, हम एक दूसरे को हग कर रहे हैं। और फिर थोड़ा सा दूर होकर उससे बोलता है ब्रदर भैया अभी मैं फ़ाइन हूँ, तो अभी तुम्हें हैंगओवर सूप लेना चाहिए। तो फिर ना वो उसके लिए सूप लेकर आता है और बोलते हैं अंकल चैन ने इसे बहुत ही अच्छे से कुक किया है, अभी पी लो वरना बाद में वो ठंडा हो जाएगा, वरना तुम्हें कल प्रॉब्लम भी हो सकती है। तभी हम देखते हैं गुफी अपना कोट उतारता है और सोचता है कि मुझे बहुत ही ज़्यादा हेडेक हो रहा है। तभी ना उसकी चेस्ट थोड़ी सी दिखने लगती है तो यंजन उसे देख के ब्लश करने लगता है। तभी ना गुफी उसे पकड़ता है और अपने साथ सुलाने लगता है। वो दोनों एक दूसरे के साथ होते हैं। तभी यहाँ यंजन उसे बोलता है कि ब्रदर क्या तुम सच में ऐसे ही सोने वाले हो? अगर तुम सोने वाले हो तो पहले मैं अपने रूम में चला जाता हूँ। और फिर वो बोलने लगता है मिस्टर गु तो क्या तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा? तभी गुफी उसके चेहरे पे हाथ रख देता है उसके माउथ पर और उससे बोलता है कि अभी तुम बात करना बंद करो और मूव करना बंद करो यांजन। यहाँ पर हमारा चैप्टर फिनिश हो जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं जहाँ पर गूफी तो सो जाता है और यांजन उसे देखता है और सोचता है मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था गूफी यहाँ पर ड्रंक होने के बाद थोड़ा सा डिफरेंट होगा अपनी यूजुअल फॉर्म से और उसे ऐसे ही देखते देखते सोचता है कि फे लेकिन फे नहीं उठता और फिर वो सोचता है कि ऐसा लग रहा है कि आज फे की बहुत ही ज़्यादा बैड मूड में है क्योंकि आज उसके फादर की डेथ डे था और फिर ना वो उसके करीब जाके सो जाता है और सोचता है कि अभी मैं उसे अकम्पनी करूँगा जैसे वो मुझे मेरी प्रीवियस लाइफ में अकम्पनी किया करता था। तभी हम थोड़े टाइम के बाद का सीन देखते हैं, वो तो सो जाता है तभी ना गुफी की आँख खुल जाती है। हमें यहाँ पर पता चलता है वो नाटक कर रहा था और फिर वो उसे देखते हुए बोलता है, सिली किड, तुम अभी भी उतने ही सॉफ्ट हार्टेड हो जितने तुम पहले थे। और फिर वो उसे किस करता है उसके माथे पर और फिर वो सोचता है कि इस टाइम पे मैं तुम्हें कभी लॉस नहीं करूँगा। अभी वो अपनी प्रीवियस लाइफ की बात कर रहा है या फिर यहाँ पर की, क्या वो भी मतलब रीबॉर्न हुआ है, वो हमें नेक्स्ट ही कुछ एपिसोड में पता चलेगा। तभी उसे काफ़ी हार्ड सा फील होता है जब थोड़ी टाइम बाद सो के उठता है यंजन और फिर वो देखता है कि वो तो चेस्ट पर सो रहा था गुफे की और सोचता है कि एक्चुअली में कल मैं गुफी के चेस्ट पे सो गया, नहीं नहीं उसके वेकअप होने से मुझे पहले ही जाना होगा। और हम देखते हैं गुफी तो जानबूझकर वहाँ पर लेटा होता है और अपनी आँखें खोल के उसे देखते हैं, सोचता है हाँ ये सही है, मुझे उसे डराना नहीं है। और यहाँ पर ना यंजन सोचता है उसने काफ़ी ज़्यादा ड्रंक कर लिया था तो मुझे उम्मीद है उसे ये बात का नहीं पता चलेगा, शायद वो कल रात की बातें भूल भी गया होगा। और हम देखते हैं वो चला जाता है। दो घंटे बाद का सीन देखते हैं हम। यहाँ पर यंजन अपने मन में सोच रहा है गोफी तो अभी तक कंपनी में चला गया होगा, आई होप मैं आज उसके मतलब इनकाउंटर नहीं करूँगा जब मैं नीचे जाऊँगा। वो तो ऐसे ही सोच के मतलब नीचे जा रहा होता है। तभी वो सामने देखता है, सामने ना गोफी बैठा होता है और अपना ब्रेकफास्ट कर रहा है। तभी वो उसे बोलता है कि तुम उठ गए और फिर वो उसे बोलता है कि यहाँ पर आओ मेरे साथ ब्रेकफास्ट करने के लिए। तभी अंजन थोड़ा सा मतलब अपनी माइंड में नहीं होता, राइट माइंड में, क्योंकि वो अभी अभी सोकर उठता है। फिर वो उसके पास जाता है और उससे बोलता है ब्रदर फे क्या तुम्हें पता है कल रात क्या हुआ है? तो वो उससे बोलता है कि क्या? और फिर वो बोलता है कि कल रात मैंने कुछ ज़्यादा ही ड्रिंक की थी, कर ली थी, इसीलिए मेरे पास कोई मेमोरी नहीं है, मुझे नहीं पता कल रात क्या हुआ है। और फिर वो उससे पूछता है कि क्या हुआ है, तो यंजन साफ मुकर जाता है और उससे बोलता है कि नहीं नहीं तुम बस सो गए थे जब तुम वापस आए। और फिर वो सोचता है कि ऐसा लग रहा है कि उसे याद नहीं है, लेकिन तभी ना जो गुफे है उससे बोलता है लेकिन जब मैं उठा ना तब मुझे ऐसा लग रहा था मेरी जो राइट आर्म है ना वो काफ़ी ज़्यादा नम है, जैसे कि किसी चीज़ ने उसे प्रेस किया हो पूरी रात। यहाँ पर जैसे ही वो बोलता है यंजन के जो ड्रिंक कर रहा था ना वो निकल जाता है। और यहाँ पर ना गुफी उससे बोलते हैं तुम स्लोली ड्रिंक करो, तभी वो बोलता है मैं ठीक हूँ और वो ब्लश करने लगता है। तभी ना गुफी आगे उसे टीज़ करने के लिए बोलता है इसके अलावा मुझे ना ड्रीम आया कि मैं किसी और को अपने बाहों में लेकर सो रहा था। तभी ना जो यंजन है वो थोड़ा सा खांसता है और उससे बोलता है कि ब्रदर फेई जब मैंने तुम्हें कल रात देखा था ना तो मैंने देखा था तुम ना रज़ाई को अपने आर्म में लेकर सो रहे थे, प्रॉबेबली तुम्हारा जो कंधा इसीलिए दर्द कर रहा था। तो उसे आगे बोलते हैं तो आइंदा से तुम इस तरह से मत सोना, ठीक है। मतलब वो तो साफ़ ही मुकर जाता है कि तुम मेरे साथ नहीं थे। तो यहाँ पर ना गुफी उसे बोलते हैं कि क्या सच में यही था, और इसके साथ हमारा चैप्टर फिनिश हो जाता है।